हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है कि आप बहुत अच्छे होंगे। आज है 2 जून और 2 जून 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। आप सभी को राधे राधे। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग सीईटी मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो एक बैच है जिसका नाम है लास्ट लास्ट बैच है। इसका नाम भी इसीलिए रखा है कि शायद ये आपके जीवन का लास्ट ही बैच हो, इस करके। तो for H S S C C T mains का ये बैच है, इसमें सारे सब्जेक्ट आपको मिलेंगे कंप्लीट, आप इसको प्रिपेयर कर सकते हैं Star IQ application पे जाके। हाल ही में हरियाणा के किन जंगलों में 46 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा तापमान के कारण जंगल में भीषण आग लग गई है? तो 46 डिग्री टेम्परेचर से ज़्यादा के कारण जंगलों में भीषण आग लगी है और ये जंगल है मोरनी हिल्स के। थोड़े दिन पहले भी मैंने एक ऐसा सवाल पढ़ाया था आप लोगों को, वो था अरावली जंगलों का और ये है मोरनी हिल्स का। वैसे हरियाणा में एक ही हिल स्टेशन है, वो है मोरनी हिल्स, और 46 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा के टेम्परेचर के चलते हुए यहाँ पे आग लग गई है। ज़्यादा गर्मी है तो शिवालिक पर्वतमाला के निचले हिस्से में मोरनी हिल्स समुद्र तल से लगभग 3600 फीट की ऊंचाई पे है ये, और अलग अलग प्रकार के पौधे फ्लोरा और फोना के लिए ज़्यादातर जाना जाता है और ये शिवालिक हिल्स का ही हिस्सा है। शिवालिक हिमालय का सबसे नवीनतम पार्ट है कह लीजिएगा आप लोग। और शिवालिक पर्वतमाला हरियाणा के उत्तर में स्थित है। इसके अलावा अरावली पर्वतमाला दक्षिण पश्चिम से हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली तक फैली हुई है। एकमात्र हरियाणा का हिल स्टेशन है और मोरनी हिल्स पंचकुला के अंदर है और महेंद्रगढ़ जिले में ढोसी हिल्स जो है ना, ये विलुप्त ज्वालामुखी के लिए है, जो कि मैं अभी अरावली के बारे में बता रहा था। अरावली में भी थोड़े दिन पहले ही जंगलों में आग लगी थी ये। और दुनिया की सबसे पुरानी पर्वतमालाओं में से आती है कौन सी? अरावली। ये कुछ रेंज इसकी इस टाइप से है। Aravalli are the oldest plateau range in India. ये यहाँ गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, ये दिल्ली तक, दिल्ली रायसीना पहाड़ी तक का हिस्सा है कह सकते हो आप लोग। और ज़्यादा ऊंची नहीं है ये, हालांकि इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम ही गुरु शिखर चोटी है, शायद आप लोगों को पता होगा। अरावली दुनिया के प्राचीनतम वलित पर्वत फोल्डेड माउंटेन का एक हिस्सा है और ये बेसिकली जो है ना प्रोटेरोजोइक युग या लगभग 2500 से 541 मिलियन साल पहले टेक्टोनिक प्लेटों के टकराने के बाद में ही ये इस तरीके से तैयार हुई है। इसकी ऊंचाई 300 से 900 मीटर है। राजस्थान में सांबर सिरोही, सांबर खेतरी, ये लगभग जो है ना इसकी रेंज इसी का ही है। माउंट आबू जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी है 1722 मीटर जिसकी ऊंचाई है। इसके आसपास बहुत सारे समुदाय भी रहते हैं, जैसे जनजाति में भील है, भील मीणा है, मीना, गरासिया, ये बहुत सारी जनजाति भी यहाँ पे है। और सर्वोच्च न्यायालय ने साल 2009 में हरियाणा के फरीदाबाद, गुड़गांव जो इसका नाम अब गुरुग्राम है, नूह की अरावली रेंज में खनन पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। अब मतलब यहाँ पे कोई भी पहाड़ या खानक टाइप का काम नहीं करेगा और यहाँ पे बल्कि जो बस्तियाँ रह रही है ना उनको भी हटा दिया, प्योर रूप से जंगल के रूप में ही रहने के आदेश दिए जा चुके हैं यहाँ पे।
हरियाणा में चुनाव आयोग ने कौन सी एप्लीकेशन लॉन्च की है और आपके लिए अभी कुछ क्वेश्चन जो प्रीवियस दिनों के हैं वो रिवाइज करवा रहा हूँ, कुछ नया ज़्यादा अपडेट्स में थे नहीं। तो हरियाणा चुनाव आयोग ने एक एप्लीकेशन लॉन्च की थी वोटर्स इन क्यू। बेसिकली 25 मई को हरियाणा में इलेक्शन हुए के जो मतलब फेज़ था या वोटिंग हुई थी, उस दौरान जो जो लोग वोटिंग के लिए लाइन में नहीं लगना चाहते थे तो वो चेक कर सकते थे उनका नंबर कब आएगा। उसके लिए है voters in queue mobile application. Haryana में किस सभ्यता को देखते हुए पुरातत्व व संग्रहालय विभाग हरियाणा के द्वारा दिल्ली में हेरिटेज टूर का आयोजन किया गया? तो ये राखी गढ़ी के लिए किया गया, ऑप्शन नंबर बी ठीक है। हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी साइट है राखी गढ़ी साइट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इस सवाल का बी है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और मतलब या सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी साइट कह सकते हो आप लोग राखी गढ़ी। और राखी गढ़ी है कहाँ पे? राखी गढ़ी है हिसार के अंदर है, ध्यान रखना आप लोग, हिसार हरियाणा के अंदर। और इसके अलावा एक बात और याद रखना कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें तो उसकी खोज कब हुई थी? उसकी खोज हुई थी 1921 के अंदर हुई थी। और दयाराम साहनी ने सबसे पहले हड़प्पा की खोज की थी जो कि रावी नदी के किनारे, और 1922 में राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी जो कि सिंधु नदी के किनारे है। बहुत सारे स्थल है यहाँ के बड़े इंपॉर्टेंट है, जिनमें से एक राजस्थान का कालीबंगा जो स्थान है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, कालीबंगन या कालीबंगा। ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे पता है क्या इस सभ्यता में क्या था कि दो प्रकार के घर थे, मतलब एक तो उच्च टाइप का था, अपर हाउस था, एक था लोअर। मतलब एक तो इसमें कुछ लोग रहते थे, एक नीचे में, निम्न दुर्ग और उच्च दुर्ग जैसे थे। और जो ऊपर वाला होता था ना, अपर वाला, उसमें क्या था, उसका फोर्टिफिकेशन करते थे, ये किलाबंदी करते थे। सब में ऐसा ही मिला था, लेकिन कालीबंगा वाली जगह है ना, उसमें क्या था, उसमें दोनों में ही फोर्टिफिकेशन मिली थी। बाकी यहाँ पे यज्ञ वेदियाँ मिली है, चूड़ियाँ मिली है, स्वास्तिक वाला सिंबल जो सूर्य देव का देवता को समर्पित है वो भी यहीं पे मिला है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट साइट के रूप में है। और या इनकी एक साइट लोथल बड़ी इंपॉर्टेंट है। लोथल क्यों इंपॉर्टेंट है? बंदरगाह के लिए। गुजरात में भोगवा नदी के किनारे है ये, ठीक है ना। ये फैली कहाँ तक थी वैसे सिंधु घाटी सभ्यता? जैसे देखो इधर जम्मू कश्मीर में तो मांदा तक फैली थी मांदा, जो कि चिनाब नदी के किनारे है, ठीक है ना, चिनाब नदी के किनारे। और इधर ये पूर्व में फैली हुई थी आलमगीरपुर तक, ठीक है, आलमगीरपुर तक फैली थी, जो कि उत्तर प्रदेश में हिंडन नदी के किनारे है, हिंडन नदी के किनारे। इधर दक्षिण में दाइमाबाद तक फैली थी, ये महाराष्ट्र के अंदर है, ये गोदावरी नदी के किनारे है, ठीक है। और इधर इधर ये पश्चिम में जो है ना वो सूत का सूत कांगेडोर है, वहां तक फैली हुई थी। और ये दाशन नदी के किनारे का इलाका या सिंधु नदी का क्षेत्र कह लो आप लोग मोटे तौर पे यहाँ तक। तो ऐसे ये चारों दिशाओं में फैली थी। इस तरफ थोड़ी ज़्यादा थी, इस तरफ थोड़ी कम थी, तो लगभग जो है ना ये त्रिभुज आकार थी। ऐसे मैंने तो बना दिया अलग, लेकिन मोटे तौर पर त्रिभुज आकार की ये आकृति में फैली हुई सभ्यता थी सारी आपकी। <clears throat> मार Monte Carlo Masters main draw में जीत हासिल करने वाले पहले भारतीय कौन बने थे? तो उनका नाम था Sumit Nagal. Option number C इस सवाल का ठीक था। किस पुलिस स्टेशन को हरियाणा में सबसे बेस्ट पुलिस स्टेशन का खिताब दिया गया था? तो बेस्ट पुलिस स्टेशन का खिताब मिला था बड़ी पुलिस स्टेशन को। और ये कहाँ पे है, कौन से जिले में है? ये है हरियाणा के सोनीपत जिले के अंदर। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में हरियाणवी पहलवान राधिका ने कौन सा पदक जीता? तो राधिका ने इसमें सिल्वर मेडल जीता था, ठीक है। हरियाणा के किसी भी फिल्म निर्देशक की पहली बॉलीवुड हिंदी फिल्म कौन सी रिलीज की गई है? तो ये रिलीज की गई है the last girl. Option number B इसका ठीक है। विश्व कबड्डी दिवस के अवसर पर हरियाणा के किस जिले में भारत ने 128 खिलाड़ियों की भागीदारी के साथ गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था? ये पंचकुला के अंदर चैंपियनशिप हुई थी। कौन सा राज्य देश का पहला राज्य बना जहां विदेशी कंपनी 100 परसेंटेज इन्वेस्टमेंट रक्षा क्षेत्र में करने वाली है? तो ये करेगी हरियाणा के अंदर। ऑप्शन नंबर डी ठीक है इसका। उत्तर भारत के पहले पिज्जा एटीएम की शुरुआत कहाँ की गई है? तो ये की गई है एटीएम की शुरुआत कहाँ पे? चंडीगढ़ के अंदर की गई है। पांचवा अखिल भारतीय चित्र भारतीय फिल्म फेस्टिवल हरियाणा में कहाँ पे आयोजित किया गया? तो ये पंचकुला के अंदर आयोजित किया गया। ऑप्शन नंबर ए ठीक है इसका हमारा। हरियाणा का पहला केंद्रीय योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा संस्थान कहाँ खोला गया है? ये देवरखाना में खोला गया है। ए ऑप्शन सही है। हरियाणा के प्रत्येक नागरिक अब किस योजना के तहत पांच लाख का फ्री इलाज करवा सकेंगे? इस सवाल का आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको अपने अगले सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखना। सभी को राधे राधे।